So hello everybody this is me Prithvi Tomar और आज हमारे पास है हमारी duke 125 और ये BS4 है। तो आज अपन इसका एक डिटेल्ड review करने वाले हैं और ये भी बात करेंगे जिस प्राइस सेगमेंट में ये 125 सीसी की बाइक आती है तो वो जिसको लेना सही है या नहीं है, या इससे कोई और अच्छी गाड़ी है जो इससे कम रेट में अपन को मिल जाएगी और इससे ज़्यादा अच्छा रहेगा चलाने में, फील अच्छी रहेगी चलाने की, और ये एक वैल्यू फॉर मनी बाइक है या नहीं है, इसकी भी आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं बाइक के लुक्स से। और ये BS4 वाला जो मॉडल है ये बंद हो चुका है, तो BS6 जो आ रहा है वो Duke 200, 390, 250 इनके जैसा सिमिलर थोड़ा लुक है उसका। आ, तो ये वाला तो अब डिसकंटिन्यू हो चुका है। अगर आप अभी मार्केट में लेने जाते हो तो आपको जो नया वाला शेप आया है, इसका नया डिजाइन है जो जो सिमिलर है Duke 200 और इन सबसे, वो आपको आपको देखने को मिल जाएगा। पर अपन इस बाइक की बात कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या अपन को मिल जाता है और कैसे लुक्स इसमें अपन को देखने को मिलते हैं। तो साइड से ये गाड़ी देखने में कुछ ऐसी दिखती है, जो कि मेरे को पर्सनली इसका लुक अच्छा लगता है। 125 सीसी के हिसाब से ये गाड़ी जैसे चलाने में भी मज़ा आता है और इसकी जो सिटिंग पोस्चर है, पोजीशनिंग है, वो भी मेरे को अच्छी लगती है। और ये है सामने से इसका, तो सामने इसमें अपन को कोई भी अपन को एलईडी नहीं मिलती है, ये हेलोजन बल्ब मिलता है। पर इसका जो रात में थ्रो है ना वो मस्त है, मतलब ऐसी कोई कमी महसूस नहीं होगी। मेरे को इसका थ्रो अच्छा लगा, मतलब इसका थ्रो मेरे को अच्छा लगा, मस्त थ्रो है, कोई दिक्कत नहीं होगी इसको रात में चलाने में। और जो इंडिकेटर्स हैं वो सेम आ रहे हैं जैसे Duke 200, 250 और 390 में आते हैं नए वाले में, तो जिसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। और बात कर लेते हैं साइड से लुक्स की, तो गाड़ी देखने में काफी प्यारी है। इसमें भी अपन को लिक्विड कूल्ड इंजन मिल जाता है और पीछे से अपन को कुछ ऐसे लुक्स मिल जाते हैं जिसमें पीछे एक एलईडी ब्रेक लाइट है और इंडिकेटर्स वही सेम है। और यहाँ पे पीछे जो इसकी टेल टाइडी है ना, ये थोड़ी सी अजीब लगती है, थोड़ी ज्यादा ब्रॉड टाइप की है, मोटी टाइप की है। आ, बाकी ठीक है, उतनी भी बेकार कोई नहीं लगती है। तो पीछे इसका ऐसा कुछ लुक अपन को मिल जाता है। तो अब अपन बात कर लेते हैं ये गाड़ी वैल्यू फॉर मनी है या नहीं है, या इससे कोई अच्छी बाइक है जो इससे कम रेट में आ जाती है, बड़ा इंजन मिल जाता है और इसी सब के चीज के बारे में बाकी सब अपन बात कर लेते हैं। तो अभी मार्केट में अगर आप जाओगे ना तो ये बाइक Duke 125 और एक आती है Apache RTR 160 4V, तो वो बाइक है जो 160 सीसी का इंजन आपको प्रोवाइड कर देती है, वो भी सिर्फ वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड में। और ये जो बाइक है ये करीब जब पड़ी थी वन लाख फिफ्टी टू थाउजेंड। तो अगर आप इन दोनों का प्राइस कंपेयर करोगे और इंजन पावर कंपेयर करोगे तो आपको वो ज़्यादा बेटर लगेगी। पर मैं आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो फिर आपको ये बेटर ज़्यादा लगेगी मेरे हिसाब से, क्योंकि से मेरे को चलाने में जो फील है वो इसकी ज़्यादा पसंद है एज़ कंपेयर टू अपना अपाचे। तो क्योंकि से अपाचे भी मैंने काफ़ी चलाई है तो मेरे को इसकी फील ज़्यादा अच्छी लगी और इसका जो सिटिंग पोस्चर है वो भी ज़्यादा अच्छा लगा, इसका साउंड है वो भी ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब इसको चलाने में ज़्यादा मज़ा आता है एज़ कंपेयर टू अपाचे। और ऐसा क्यों है वो अभी आपको समझ में आ जाएगा इस वीडियो में। तो अपन को इस गाड़ी में मिल जाता है जो इसका टायर साइज है वो सेम है Duke 390 में जो आता है, Duke 200 में जो आता है, सब में ये सेम टायर आता है। इसकी जो टायर प्रोफ़ाइल है वो है 150 60 आर सेवनटीन। तो 125 सीसी की गाड़ी में इतने अपन को चौड़े टायर मिल जाते हैं, जिससे गाड़ी का बैलेंस अच्छा बना रहता है, कॉर्नरिंग अच्छी हो जाती है और चलाने का फील बना रहता है। दोनों में अपन को डिस्क मिल जाते हैं और उसके बाद अपसाइड डाउन फोक्स मिल जाते हैं, जो कि अपने अपाचे में नहीं आते हैं, उसमें सिंपल टेलीस्कोपिक आते हैं, तो इसमें ये भी मिल जाता है अपन को। फिर उसके बाद इसके जैसे मीटर की बात कर लेते हैं, तो उसका मीटर थोड़ा सा बड़ा है, पर इसका मीटर जैसे छोटा देखने में तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है, पर इसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो उससे ज़्यादा है। जैसे में यहाँ आरपीएम दिख जाता है, गियर दिख जाता है, इंजन टेम्परेचर दिख जाता है जो कि उसमें नहीं दिखता है, टाइम दिख जाता है, ट्रिप ए ट्रिप बी ये दिख जाता है, यहाँ स्पीड स्टैंड का अलर्ट दिख रहा है यहाँ पे, फिर एवरेज दिख रहा है, और ये भी काफी चीजें दिख रही हैं यहाँ। और यहाँ पे ये टाइम भी दिखा रहा है कि गाड़ी को जैसे चलते कितना टाइम हो गया, मतलब एवरेज टाइम जैसे आप कंटिन्यूसली गाड़ी चलाओगे ना तो वो भी यहाँ पे दिखाता रहता है। तो मतलब जो इसका ये अपन को डिजिटल जो मीटर मिल जाता है ना, ये भी इसका काफी इन्फॉर्मेटिव है और काम की इन्फॉर्मेशन भी देता है, जैसे इंजन टेम्परेचर वगैरह। तो ये भी मेरे को उससे ज्यादा अच्छा, मतलब देखने में नहीं, देखने में वो ज्यादा अच्छा है और इन्फॉर्मेटिव ये ज्यादा है। वैसे ये गाड़ी प्रोड्यूस करती है फोर्टीन पॉइंट फाइव बी और ट्वेल्व एन एम का टॉर्क, और वो प्रोड्यूस करती है, वो इससे तीन बी एच पी ज्यादा प्रोड्यूस करती है, सेवनटीन बी एच पी प्रोड्यूस करती है और फोर्टीन एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। तो पावर के मामले में उसकी पावर थोड़ी ज्यादा है, पर नो डाउट इसको चलाने में ज्यादा मजा आता है। और लुक्स का तो सबका पर्सनल ओपिनियन रहता है, पर मेरे, मेरे को पर्सनली इसका लुक ज्यादा अच्छा लगता है और इसका थोड़ा क्या कहते हैं स्पोर्टी लुक है, तो ये ज्यादा अच्छा लगता है देखने में। वैसे मैं अपाचे को बुरा नहीं बोल रहा हूँ, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि कहते हैं अगर जैसे किसी को बाइक लेना है तो जैसे 125, लोग सोचते हैं यार 125 सीसी में क्या एक लाख सत्तर हजार दो लाख रुपए तक खर्च करो, वन ट्वेंटी फाइव सीसी का इंजन मिलेगा, पर नहीं मेरे भाई, इसमें काफ़ी चीज़ें अच्छी मिल जाती हैं। जैसे इसके सस्पेंशन हो गए तो ये ब्रेकिंग को भी एनहेंस करते हैं, और इसके जो ब्रेक्स हैं ये भी काफ़ी अच्छे हैं। जो इसका ये अपसाइड डाउन फोक है ना, ये भी इसकी ब्रेकिंग को काफ़ी एनहेंस कर देता है और कंफर्ट भी बढ़ा देता है गाड़ी का। गाड़ी उतने ज़्यादा दचकों में गिरती है तो उतना ज़्यादा वो दचके मारती नहीं है, जैसे अपन को उतने फील नहीं होंगे। तो मेरे हिसाब से तो मेरे को ये गाड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। बस यही है कि अपाचे डेढ़ लाख के आसपास चलते हैं, डेढ़ लाख में मिल जाएगी हर जगह मेरे को लगता है, क्योंकि इसे हमारे यहाँ जबलपुर में one lakh forty six thousand में आ, मिल गई थी। तो कहते हैं मेरे हिसाब से मेरे को ये बाइक ज़्यादा अच्छी लगती है और चलाने में मेरे को फील इसमें ज़्यादा आता है, मतलब मज़ा जो आना चाहिए ना कि गाड़ी चलाने में मज़ा आना चाहिए, वो इसमें ज़्यादा आता है और देखने में भी मेरे को ये ज़्यादा अच्छी लगती है। अब बात कर लेते हैं इसके साउंड का, तो मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ एक बार। तो इसका साउंड जो है हो सकता है कैमरे में उतना समझ में ना आया हो, पर मेरे को इसका साउंड भी अपाचे से ज़्यादा अच्छा लगता है। वो थोड़ी ज़्यादा साइलेंट है और रिफाइंड रिफाइंड इंजन है वो, इससे काफ़ी रिफाइंड है। तो तो उसका साउंड पर मेरे को उतना अच्छा नहीं लगता। इसको चलाने में जब इसका साउंड आता है तो इसमें भी मज़ा आता है। मतलब गाड़ी अगर चलाना है, जैसे जैसे अपाचे थोड़े उनके लिए कि जिनकी एज हो गई है उन लोग भी चला सकते हैं, तो उनको भी कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये गाड़ी ऐसी है, ये सिर्फ जो नई एज के, नई जनरेशन के लोग हैं ना जो, और उनके लिए है। तो ये मतलब स्पोर्ट्स बाइक की तरफ में ज़्यादा अच्छी लगती है, स्पोर्टी लोग है। और बहुत से लोग ये सोचते हैं कि 125 सीसी का इंजन है तो थोड़ा कम पावर तो है, ये तो मैं मानूंगा, मतलब कि इसमें कम पावर है, पर इतना भी कम नहीं है कि कोई और 125 सीसी की गाड़ी इससे ज़्यादा पावर प्रोड्यूस कर दे। जैसे लोग, जैसे कल मैंने ये गाड़ी किसी को दिखाई थी तो उसका प्राइस जानने के बाद उसने बोला कि इससे अच्छा तो दो साइन ले लें, तो दो साइन आ जाएंगी। तो ऐसा नहीं है, साइन प्रोड्यूस करती है टेन बी एच पी, ये करती है ट्वेल्व बी एच पी, और इसमें और उसमें ज़मीन आसमान का फर्क है, ज़मीन आसमान का। ये के टी एम है ड्यूक, तो इसमें मतलब हर चीज़ है जो आपको चाहिए। और इसका जो प्राइस है, मेरे को तो अगर आप इस गाड़ी को पूरा देखोगे ना, अगर आपको पता है तो आपको इस गाड़ी का प्राइस उतना ज़्यादा नहीं, हल्का थोड़ा ज़्यादा है, पर ऐसा कोई खास ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि जो जो चीज़ें ये प्रोवाइड करती है ना 160 सीसी की गाड़ियों में, वो चीज़ नहीं है बहुत सी। बहुत मेरे को तो ये सब चीज़ें 125 सीसी, 150 सीसी की कैटेगरी में नहीं दिखी हैं और किसी बाइक में। मैंने तो 125 सीसी के, मेरे को तो ये सब चीज़ें ड्यूक में देखने को मिली हैं। तो अगर वो इसका इतना चार्ज कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से ठीक भी है। और जैसे कि मैं, मेरे पास ड्यूक 390 है, तो 390 चलाने के बाद अगर ये चलाओ ना तो ये काफ़ी छोटी और मज़ेदार लगती है, मतलब इस सिटी में चलाने में उसको काफ़ी मज़ा आता है। मतलब छोटी सी है, कहीं से भी हैंडलिंग मस्त है इसकी, तो कहीं से भी चला लो, कुछ भी कर लो, तो मजा आता है इसको चलाने में। ये बाइक मस्त है। और इसकी जो कहते हैं, इसकी टैंक कैपेसिटी सेम है ड्यूक 390 बराबर, थर्टीन पॉइंट फाइव लीटर्स आ जाता है इसमें। और टीवीएस की गाड़ियों में एक चीज़ और बेकार लगती है मेरे को, जैसे RTR 160 है या फिर अपनी आर आर थ्री टेन है, सब में ये है कि उसमें मैंडेटरी है कि तीन लीटर petrol अपन को टैंक में रखना पड़ेगा, उससे नीचे गाड़ी नहीं चलानी। उससे नीचे अगर कंपनी वालों का ऐसा कहना है, उससे नीचे अगर आप गाड़ी चलाओगे तो आपका फ्यूल इंजेक्टर खराब हो सकता है। मेरे एक दोस्त के पास आर आर थ्री टेन है, उसका भी मैंने रिव्यू कर रखा है, तो उसका एक बार फ्यूल इंजेक्टर खराब हो चुका है इसी कारण के कि तीन लीटर से नीचे petrol जा चुका था। और दिक्कत सिर्फ ये नहीं है, दिक्कत ये है कि अगर ऐसा है कि तीन लीटर से नीचे petrol नहीं जाना चाहिए तो उनको टैंक बढ़ा देना चाहिए। उस टैंक की कैपेसिटी सिर्फ ग्यारह लीटर की है। अब ग्यारह वैसे वो तीन तो वैसे ही अलग कर दो तो आठ लीटर उस petrol रहता है, तो बार बार रिफ्यूल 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 कराते रहो। और यही चीज वन सिक्सटी में है। और बात कर ले ऐसी चीज है जो RTR 160 में है, इसमें नहीं है, तो उसमें तो मेरे को अभी एक ही चीज याद आ रही है जो कि है ये वन टच सेल्फ स्टार्ट। तो इसका ये वन टच नहीं है, इसको दबा के रखो तभी चालू होती है, तो इसमें ये एक कमी है। और ऐसी कोई और बात जो उसमें हो और इसमें नहीं है, इंजन पावर को छोड़ के, वो मेरे को कोई याद नहीं आ रही है। मेरे हिसाब से इसमें बाकी सब कुछ बेटर है उससे, आ, क्योंकि इसे इंजन पावर तो उसका ऑब्वियसली ज़्यादा है, पर बाकी चीज़ें इसकी अच्छी हैं। तो अगर मैं अपने आप को अज्यूम करूं एक ऐसी सिचुएशन में जहां मेरे को एक बाइक लेना है 150 सीसी तक की, तो और मेरे पास अगर बजट है one lakh seventy thousand eighty thousand तक का, तो मैं जाऊँगा duke 125 पे, अपाचे और इन सबको छोड़ के, क्योंकि से मेरे को ये ज़्यादा पसंद आई और चलाने का जो इसका फील है और जो मज़ा आता है इनका, इसका ज़्यादा सही है। अपाचे पे तो अपाचे पे मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि से मेरे को अपाचे पर्सनली उतनी पसंद नहीं आई। तो मैं तो यही बोलूँगा कि अगर आपका बजट है, अलाउ करता है, तो एक बार आप इसकी टेस्ट राइड ले सकते हो। वैसे पर्सनली मेरे को duke 125 में ये वाला जो डिज़ाइन है ना, ये ज़्यादा पसंद आता है as compare to BS6 जो नई वाली ड्यूक आई है, क्योंकि से ये डिज़ाइन duke 125 के लिए अच्छा है। वो तो अब जो BS6 में हमने दिया वो तो सिमिलर हो गया duke 200, 250, 390 के। तो मेरे को ये वाला डिज़ाइन काफ़ी पसंद आता है इसका। और जैसे कोई लड़का है जो उसको लेना चाहता है और पतला भी है, मतलब थोड़ा देखने में उसकी हेल्थ कम है, तो उसके ऊपर भी ये काफ़ी अच्छी सूट करती है। और ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि apache 160 एक बेकार बाइक है, वो भी अच्छी बाइक है, पर मैंने इन दोनों का कंपैरिजन किया तो आपको बताया कि ये ज़्यादा उससे बेटर है मेरे हिसाब से। वैसे अगर one lakh forty five thousand, one lakh fifty thousand के हिसाब से अपाचे भी अच्छी बाइक है, जिसका बजट नहीं है तो वो जा सकता है उस पर भी। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।